तो दोस्तो अल्लो अरजुन के फेंस जिस न्यूस का इंतजार पिछले 5-6 महिने से कर रहे थे फाइनली वो न्यूस आ चुकी है और ये न्यूस सुनने के बाद अल्लो अरजुन के जितने भी डाय हाड फेंस है वो नंगा होकर नाचेंगे जिया दोस्तो पिछले कुछ समय से हम कनफ्यूजन में थे कि पुस्पा फिल्म हिंदी में रिलीज होगी या नहीं होगी लेकिन ये कनफ्यूजन पिछले 2 हपते पहले ही खतम होगया क्या हाँ पुस्पा फिल्म हिंदी डब में 100% कनफोर्म रिलीज होना है 17 दिसंबर को सिनम गरों में लेकिन ये confusion खतम होने के बाद सबसे बड़ा टेंसन क्या था कि पुस्पादर आइस को हिंदी वर्जन में distribute कौन करेगा क्योंकि अगर दिश्टिब्यूटर ही नहीं होगा तो हिंदी वर्जन में फिल्म रिलिच कैसे होगी तो दोस्तों जितने भी लोग वेट कर रहे थे कि पुस्पादर आइस को बहुत सारे लोग जानते होंगे और बहुत सारे नहीं जानते होंगे जो लोग जानते हैं कि आनिल थडानी कोन है उन्हें पता होगा कि अब पुस्पा फिल्म कितने सही हातों में गई है और जो लोग नहीं जानते कि आनिल थडानी कोन है तो दोस्तों आपको बता दू कि आनिल थडानी वही बंदा है जिस बंदे ने बाहु बली को हिंदी वर जैसे फिल्मों को हिंदी में डिस्टिब्यूट किया है वही इंसान आप पुस्पा को भी हिंदी में डिस्टिब्यूट करने जा रहा है तो दोस्तों यहाँ पे टिंसल लेने की कोई जरुवत नी है अनिल थडानी पुस्पा फिल्म को हिंदी वर्जन में अच्छी खासी स्क प्रिन दिलाना तो अनिल थडानी के हाथ में है इसके अलावा अब फिल्म का अगर अच्छे से प्रमोशन होता है तो ये फिल्म हिंदी वर्जन में 100% सूपर डूपर हिट हो सकती है लेकिन अगर अलु अर्चुन के टीम इस फिल्म का हिंदी वर्जन में सही से प्रमोशन नह करती है तो भूल जाओ कि फिल्म हिंदी वर्जन में चलेगे क्योंकि दोस्तों सच्चाई यही है कि अगर बोल्यूड यानि कि हिंदी में फिल्मों को कमाना रहता है या हिंदी फिल्मों को सक्सेस करना होता है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जरूरी है प्रमोशन बीने प् टीम और पुस्पा फिल्म के मेकर से यही रिक्वेश्ट एगी भाईया पुस्पा फिल्म का हिंदी वर्जन में सही से प्रमोशन कर देना फिल्म को स्क्रेण तो अनिल थडानी दिला देगा लेकिन जब तक आप प्रमोशन नहीं करोगे जब तक यह फिल्म बोक्स ओफिस पर कोई खास कमाल नहीं कर पाएगी तो उमिद करते हैं दोस्तों कि अल्लो अर्जुन की टीम और अल्लो अर्जुन की PR टीम इस फिल्म का हिंदी मार्केट में अच्छे से प्रोमोशन करें फिर चाहे हो कपिल सर्मा सो में जाना हो इसके अलावा जितने भी इंटर्वियूस देना हो यूटूबर्स को वो सब करना चीए बस इस फिल्म को अच्छे से प्रोमोट कर दे हिंदी मार्केट में उसके बाद किसी का बाप नहीं रोक सकता इस फिल्म को ब्लोकबश्टर होने से तो दोस्तों यही थी आज की सबसे बड़ी अपडेट पुस्पादर राइस क लेकर उमिद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करे चेनल को सब्सक्राइब करे मैं मिलता हूँ आप से एगले वीडियो में जब तक के लिए जेहिंद प्रड़ी पात